जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर मार्कंडेय जी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि अन्य लोग भी यह वीडियो देख सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है मयंक मार्कंडेय जी से संबंधित। तो यहाँ पर पूछा कि मार्कंडेय किस कहानी आंदोलन से संबंधित हैं। चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं, सहज कहानी, नई कहानी, समानांतर कहानी या आ कहानी। आंसर आपका यहाँ पर होगा नई कहानी, विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर राइट आंसर है। मार्कंडेय की कहानियों की प्रमुख विशेषता है, यहाँ पर प्रमुख विशेषता क्या बताना है। क्वेश्चन नंबर आपका दो का राइट आंसर क्या होगा बताइए। क्वेश्चन नंबर दो है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और इनकी कहानियों की मुख्य विशेषता जो है गांव की पृष्ठभूमि, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तीन पूछा है कि मार्कंडेय की अधिकतर कहानियां किस पत्रिका में छपी हैं, हंस, सरस्वती, कल्पना या फिर माधुरी। तो क्वेश्चन नंबर तीन का आपका जो सही आंसर है वह है कल्पना। कल्पना पत्रिका में सबसे अधिक इनकी कहानियां छपी हैं, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चार यहाँ पर क्या पूछा है देख लेते हैं। मार्कंडेय कल्पना पत्रिका में किस नाम से स्तंभ लेख लिखते थे? कलाधर उपना कलाधर नाम से या फणिधर या श्रृंगीधर या चक्रधर। तो ये मार्कंडेय जी जो थे ये कल्पना पत्रिका में किस नाम से स्तंभ लेख लिखते थे? तो आपका सही आंसर होगा चक्रधर, विकल्प नंबर सी राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है कि मार्कंडेय ने किस पत्रिका के दो विशेषांक संपादित किए हैं, किस पत्रिका के, यहाँ पर आपको बताना है। कहानी, दिनमान, सारिका या माया। तो किस पत्रिका के दो विशेषांक संपादित किए हैं मार्कंडेय जी ने? तो आपका सही आंसर है माया, विकल्प नंबर आपका डी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छः पूछा है कि मार्कंडेय ने नया साहित्य पत्रिका की स्थापना कब की? उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ छप्पन में, उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ बावन में। तो मार्कंडेय जी ने नया साहित्य पत्रिका की जो स्थापना की थी वह उन्नीस सौ छप्पन में की थी, यानी कि विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर सात आपसे पूछा है कि मार्कंडेय ने कथा पत्रिका की स्थापना कब की? क्वेश्चन नंबर सात का आंसर बताना है, क्या होगा सही आंसर। तो मयंक मार्कंडेय जी जो हैं इन्होंने कथा पत्रिका की स्थापना कब की? तो उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी, विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा कि मार्कंडेय के संपादन में निकले किस पत्रिका के प्रारंभिक चौदह अंक हिंदी पत्रकारिता के मील के पत्थर माने जाते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर आठ।
और आठ का राइट आंसर है कथा, आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है, विकल्प नंबर बी सही आंसर होगा। यहाँ पर पूछा कि मार्कंडे का जन्म कब हुआ था, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। मार्कंडे जी का जन्म कब हुआ था, यहाँ पर दो विकल्प आपके यहाँ पर भी दिए गए हैं, देख लेते हैं। देखिए ये रहे आपके दो विकल्प। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है 1930 ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। 2 मई 1930 ईस्वी में मार्कंडे जी का जन्म हुआ था। कहाँ पर हुआ था ये और बताना है आपके लिए कि मार्कंडे जी का जन्म कहाँ पर हुआ था। तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है यहाँ पर कि बराई गांव जौनपुर उत्तर प्रदेश में मार्कंडे जी का जन्म हुआ था। तो विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर होगा। मार्कंडे का एकमात्र कहानी संग्रह कौन सा है? पान फूल, महुए का पेड़, पत्थर और परछाइयाँ या बीच के लोग। तो मार्कंडे का एकमात्र कहानी संग्रह बताना है, तो पत्थर और परछाइयाँ ये इनका एकमात्र कहानी संग्रह माना जाता, सॉरी एकांकी संग्रह माना जाता है। मार्कंडे की काव्य रचनाएं हैं यह पृथ्वी तुम्हें देता हूँ, सपने तुम्हारे थे, आ और बा दोनों सही हैं, या फिर गुलरा के बाबा। तो आपका सही आंसर है आ और बा दोनों सही हैं, यानी कि ये जो है काव्य रचनाएं मानी जाती हैं मार्कंडे जी की। मार्कंडे का उपन्यास कौन सा है? अग्निबीज है या श्यामल के फूल, आ और बा दोनों सही, या कानी घोड़ी। मार्कंडे का उपन्यास आपको बताना है, तो आ और बा दोनों राइट आंसर होगा, अग्निबीज और श्यामल के फूल। मार्कंडे की कहानी कौन सी है यहाँ पर बताना है आपको। क्वेश्चन नंबर जो चौदह है बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है यहाँ पर, और इनकी कहानी बताना है मार्कंडे जी की। तो आपका सही आंसर है सत, सात बच्चों की माँ, ये इनकी एक कहानी मानी जाती है। तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछा है कि चक्रधर की साहित्य धारा की रचनाकार कौन माने जाते हैं? निर्मल वर्मा, मार्कंडे, श्रीकांत वर्मा, राजेंद्र यादव। चक्रधर की साहित्य साहित्य धारा की रचनाकार माने जाते हैं मार्कंडे, तो विकल्प नंबर बी आपका सही आंसर होगा। मार्कंडे के बारे में किसने कहा है कि मार्कंडे ना तो वाम मार्गी थे और ना ही दक्षिण मार्गी थे, वे मध्यक का मध्यक मान के कहानीकार थे। ये आपको बताना है ये किसने कहा है मार्कंडे जी के बारे में। क्वेश्चन नंबर सोलह है और ये कहा है किसने? दूधनाथ है, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर होगा। अग्निबीज उपन्यास का प्रकाशन कब हुआ था ये आपको बताना है, इसका प्रकाशन वर्ष बताना है, जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अग्निबीज उपन्यास का प्रकाशन आपको बताना है, तो बताइए। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राइट आंसर है उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी, विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। हंसा जाई अकेला कहानी का प्रकाशन वर्ष बताना है, ये महत्वपूर्ण कहानी है इनकी मार्कंडे जी की। हंसा जाई अकेला कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष आप बताइए, यहाँ पर क्या होगा राइट आंसर।
तो राइट आंसर है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। ये हंसा जाई अकेला कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष है। क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस पूछा है, भूदान कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष क्या है? क्वेश्चन नंबर उन्नीस का आंसर बताना है कि भूदान कहानी संग्रह का प्रकाशन वर्ष आपसे पूछा है, तो उन्नीस का आपका बिल्कुल सही राइट आंसर होगा यहाँ पर उन्नीस सौ अंठानवे आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर बीस पूछा है, मार्कंडेय जी का निधन कब हुआ? ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए दो मई उन्नीस सौ तीस में इनका जन्म हुआ था, अठारह मार्च दो हज़ार दस में इनका निधन हुआ है। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी सही आंसर है। तो इस प्रकार अपन ने यहाँ पर देखिए मार्कंडेय जी से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। और सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड कीजिए, यहाँ पर आपके लिए hindisahitya का संपूर्ण कोर्स, hindisahitya की टेस्ट सीरीज आपके लिए यहाँ पर उपलब्ध है। तो आपको प्ले स्टोर से सेल्फ study क्लासेस ऐप डाउनलोड करना है और अपनी तैयारी में लग जाना है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।